हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं ELISA के दो और टाइप्स के बारे में, जिनका नाम है COMPETITIVE ELISA और SANDWICH ELISA. तो अपन सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ पर COMPETITIVE ELISA के बारे में। इससे प्रीवियस लेक्चर के अंदर मैंने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ELISA के बारे में बात की है, और जो इसका ELISA का पार्ट वन है उसमें हमने जो जनरल इंट्रोडक्शन था ELISA के बारे में, जो इनके प्रिंसिपल हैं, टाइप्स हैं और इसके अंदर कौन से एंजाइम और सबस्ट्रेट का यूज होता है, क्रोमोजन्स कौन कौन से हैं, उनके बारे में हमने बात की है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं COMPETITIVE ELISA के बारे में। ये जो COMPETITIVE ELISA है इसमें आपको याद रखना कि यहाँ पर हम लोग क्या लेंगे भाई, एक वेल लेंगे। ओके, और वेल लेने के बाद ये आपको ये याद रखना है कि जो वेल है इसके अंदर एंटीजन पी ट्वेंटी फोर जो है वो क्या है, इससे अटैच्ड है। ये जो ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रहा है, जो अभी मैं मार्क कर रहा हूँ, ये सब के सब क्या है भाई, यहाँ पर एंटीजन है। कौन से भाई, यहाँ पे एंटीजन पी ट्वेंटी फोर। ओके, अब ये एंटीजन पी ट्वेंटी फोर है हमारे पास में। हम क्या करेंगे, पेशेंट से सैंपल लेंगे और वो जो सैंपल होगा उसमें हमें डिटेक्ट क्या करना है भाई, एंटीबॉडी वन। और एंटीबॉडी वन एक्चुअल में क्या है, ये है एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर। ओके, यानी कि जो एंटीजन पी ट्वेंटी फोर था इसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बनी है वो है एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर, जिसको डिनोट किया गया है किससे, एंटीबॉडी वन से, ए बी वन से। अब ये पेशेंट का जो सैंपल था इसको हमने क्या कर दिया भाई, इंसर्ट कर दिया, डाल दिया किसके अंदर, इस वेल के अंदर। और इस वेल के अंदर डालने के बाद में क्या होता है भाई, यहाँ पर, यहाँ पर सैचुरेशन हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, अब बात आती है कि भाई ये सैचुरेशन क्यों होगा, because इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि जो वेल है उसमें बिल्कुल कंप्लीटली सभी चीज़ें जो है ना ये जुड़ी हुई हैं एक दूसरे से। तो इस ये पूरा का पूरा जो वेल है पूरा का पूरा क्या हो चुका है, कॉम्पैक्ट हो चुका है, फिल हो चुका है। ठीक है, आप इसको यूँ समझ लिए कि आपके पास में एक वेल था, उस वेल में कोई ऑलरेडी एंटीजन थे और ये जो एंटीजन ऑलरेडी जो इसके अंदर प्रेजेंट थे, तो हमने क्या डाले इसके अंदर, पेशेंट का सैंपल डाला और सैंपल में जो डाला अपन ने तो उसके अंदर जो एंटीबॉडी थे ए बी वन, ये ए बी वन जा करके वहाँ पर उन एंटीजन के साथ में क्या हो गए, जुड़ गए। और जुड़ने पर इस तरह से जुड़े यहाँ पर कि इस वेल के अंदर कंप्लीटली कोई भी यहाँ पर क्या नहीं है, स्पेस नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जब सैंपल को हम लोग क्या कर रहे हैं भाई, ऐड कर रहे हैं, ठीक है, तो ऐड करने पर सैचुरेशन हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर वेल के अंदर जो है वो कोई भी स्पेस हमें देखने को नहीं मिलेगा। ओके, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे भाई, हम यहाँ पर ए बी टू के बारे में बात करेंगे, एंटीबॉडी टू। और एक्चुअल में एंटीबॉडी टू क्या है भाई, एंटी पी ट्वेंटी फोर।
ओके, इनडायरेक्ट ELISA की जब अपन ने बात की थी तो वहाँ पर जो ए बी टू जो था एंटीबॉडी टू वो अगेंस्ट था किसके, ए बी वन के। ओके, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास में एंटीबॉडी टू जो है इसको हम लोग क्या करेंगे, उस वेल के अंदर ऐड करेंगे। ओके, हम क्या करेंगे, उस वेल के अंदर एंटीबॉडी टू को ऐड करेंगे और एंटीबॉडी टू के साथ में यहाँ पर एंजाइम और सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स भी होगा हमारे पास। लेकिन हमें पता है कि यहाँ पर वेल के अंदर ऑलरेडी कोई स्पेस है नहीं, तो यहाँ पर ये जो कॉम्प्लेक्स हमने डाला है एंटीबॉडी टू और एंजाइम और सबस्ट्रेट का, इनको कोई भी सरफेस या फिर स्पेस नहीं मिलेगा अटैचमेंट के लिए वेल के अंदर, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये है कि जो ए बी टू जिसकी अपन बात कर रहे हैं ये एक कलरिंग सबस्टेंस है, यानी कि इसकी वजह से ही क्या आता है, कलर आता है, ठीक है। अब ए बी टू जो है इसको कोई स्पेस नहीं मिला, ना कोई इसको जगह मिली, ठीक है। अब जब इसको स्पेस ही नहीं मिला वेल के अंदर, इसका मतलब ये किसी भी वहाँ साइड से क्या नहीं हो पाएगा, अटैच नहीं हो पाएगा, और अटैच नहीं हो पाएगा तो वहाँ पर कोई भी कलर हमें देखने को नहीं मिलेगा, और कोई भी कलर हमें देखने को नहीं मिलेगा वहाँ पे वेल के अंदर, इसका मतलब ये जो टेस्ट है वो क्या होगा भाई, पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसके अंदर याद रखना है COMPETITIVE ELISA के अंदर कि अगर यहाँ पर कलर नहीं आता है तो टेस्ट क्या होगा भाई, यहाँ पर ELISA का पॉजिटिव होगा। ओके, तो ये उल्टा है यहाँ पे, ठीक है। जो अपन ने बात की थी किसकी, इनडायरेक्ट ELISA के अंदर, तो वहां पर बोला था अपन ने भाई कि वहां पर अगर कलर आता है, ठीक है, इसका मतलब जो टेस्ट था वो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। लेकिन यहाँ पर कलर आ नहीं रहा, इसका मतलब भी यहाँ पर क्या है, टेस्ट पॉजिटिव है। अगर इनडायरेक्ट ELISA में अगर कलर नहीं आता, इसका मतलब टेस्ट क्या होता, नेगेटिव होता। ओके, तो ये था किसके बारे में भाई, COMPETITIVE ELISA के बारे में। अब हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं किसके बारे में, SANDWICH ELISA के बारे में, जो कि एक नेक्स्ट टाइप है। यहाँ पे SANDWICH ELISA में चीज़ें थोड़ी उल्टी होंगी यहाँ पर, ठीक है, चेंज्ड है। चेंज्ड क्या है कि ये जो हमारे पास में जो वेल है यहाँ पर, ठीक है, इस वेल में पहले तो क्या होता था भाई, यहाँ पर एंटीजन जो पी ट्वेंटी फोर थे वो यहाँ पर क्या होते थे, अटैच होते थे। लेकिन SANDWICH ELISA जो है इसके अंदर थोड़ा उल्टा है। यहाँ पर हमें ये जितने भी क्या दिख रहे हैं यहाँ पर, ये, ये क्या है हमारे पास में, ये है एंटीबॉडी, ठीक है। तो ये है एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर, जिनको अपन नाम ने दिया, जिनको अपन ने नाम दिया था A B one, antibody one. तो ये ऑलरेडी उस वेल के अंदर क्या है भाई, अटैच्ड है। तो नंबर वन तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ पर ऑलरेडी वेल के अंदर एंटीजन अटैच नहीं है, यहाँ पर कौन अटैच्ड है, यहाँ पर, यहाँ पर एंटीबॉडी अटैच्ड है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे भाई, हम यहाँ पर पेशेंट का सैंपल लेंगे और उस पेशेंट के सैंपल के अंदर अब जो है हमें क्या डिटेक्ट करना है, एंटीजन पी ट्वेंटी फोर। पहले हम लोग क्या डिटेक्ट करते थे भाई, वहाँ पर हम लोग डिटेक्ट करते थे एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर, यानी कि ए बी वन डिटेक्ट करते थे। लेकिन अब यहाँ पर ऑलरेडी जो है वो एंटीबॉडी वन जो है वो यहाँ पर क्या है भाई, अटैच्ड है। ओके, तो यहाँ पर हमें क्या डिटेक्ट करना है भाई, एंटीजन पी ट्वेंटी फोर। ओके, क्या करने वाले हैं हम यहाँ पे, हम पेशेंट से ये सैंपल लेंगे और सैंपल को क्या करेंगे, इस वेल के अंदर डालेंगे, ठीक है। वेल के अंदर जब अपन डालते हैं तो जो एंटीजन था यहाँ पर, उसको मैं ग्रीन कलर से डिनोट करता हूँ यहाँ पे, तो ये एंटीजन जो है वो यहाँ पर ए बी वन जो कि एक एंटीबॉडी है, इसके साथ में आकर के क्या हो जाएगा, यहाँ पर अटैच होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जितने भी एंटीबॉडी हैं उन सभी एंटीबॉडी के साथ में ये जो एंटीजन है वो इस तरह से आकर के क्या हो गया, अटैच हो गया, ठीक है। नंबर वन आपको यहाँ पर ये याद रखना है। ओके, अब यहाँ पर अटैच होने के बाद हम लोग क्या करेंगे भाई, इसके बाद में हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ए बी टू। तो सेकंड स्टेप के अंदर हम क्या क्या लेंगे भाई, ए बी टू लेंगे, जिसके बारे में मैं बता चुका हूँ कि ए बी टू जो है वो क्या है भाई, एंटी पी ट्वेंटी फोर है, जो कि एक तरह से क्या है भाई, अगेंस्ट है किसके, एंटीबॉडी वन के क्या है, अगेंस्ट है। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना। तो जो एंटीबॉडी टू है यहाँ पर, वो हम क्या करेंगे भाई, वापस इस पेशेंट के सैंपल में क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है। तो जब ये ए बी टू अपन इस पेशेंट के सैंपल में ऐड करेंगे सेकंड स्टेप के अंदर, तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा भाई, लेकिन साथ में याद रखना कि एंटीबॉडी टू के साथ में हम लोग एंजाइम और सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स भी क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो जब यहाँ पर हम लोग एडिशन करते हैं तो हमें क्या देखने को मिलेगा, देखिए ये जो हमारे पास में ए बी टू जब अपन इस सैंपल में ऐड करते हैं तो ऐड करने पर इस एंटीजन के साथ में वापस ये जो ए बी टू है जो कि एक एंटीबॉडी है वो इस तरह से जाकर के यहाँ पर क्या हो जाएंगे, अटैच हो जाएंगे। तो सारे के सारे जो एंटीजन जो हैं यहाँ पर हमारे पास में पी ट्वेंटी फोर, उन सभी एंटीजन के साथ में इस तरह से जो एंटीबॉडी है हमारे पास में एंटीबॉडी टू, वो इस तरह से जाकर के क्या हो जाएंगे, वहाँ पर अटैच हो जाएंगे। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना। It means ये जो अपने यहाँ पर डाला है सैंपल में, ये क्या था भाई, एंटीबॉडी टू। तो ये एंटीबॉडी जाकर के वहाँ पर क्या हो जाएंगे, अटैच हो जाएंगे। तो कुछ स्ट्रक्चर जो है वो हमें कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी। पहले जो सैंपल था, जो वेल था, उस वेल के अंदर ऑलरेडी क्या थे भाई, एंटीबॉडी थे, ठीक है। फिर हमने क्या डाला भाई, वहाँ पर एंटीजन डाले, कौन से, पी ट्वेंटी फोर। जब अब एंटीजन डाले तो वो एंटीजन जा करके वहाँ से इस तरह से क्या हो गए, अटैच हो गए। अब हमने वहाँ पर क्या डाला भाई, वहाँ पर एंटीबॉडी टू वहाँ पर ऐड किया, तो वो एंटीबॉडी टू भी है वो इस तरह से जा करके क्या हो जाएंगे, वहाँ पर ऐड हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर हमें वहाँ पर देखने को मिलेगा। और जब इस तरह की स्ट्रक्चर हमें वहाँ पर देखने को मिलेगी तो वहाँ पर आपको याद रखना कि ए बी टू जो है इसके एडिशन करने के बाद में क्या होगा भाई, कलर आएगा, ठीक है। और कलर आने का मतलब क्या होगा भाई कि ये जो टेस्ट है ये क्या होगा, पॉजिटिव है। ओके, मैं वापस बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे, जो सैंपल है हमारे पास में वो किसका होगा भाई, पेशेंट का, और उसके अंदर हमें एंटीजन पी ट्वेंटी फोर देखने को मिलेंगे या फिर हमें वो डिटेक्ट करने हैं उसके अंदर। जो वेल होगा हमारे पास में ये, उस वेल के अंदर हमें क्या देखने को मिलेगा भाई, यहाँ पर उसके अंदर ऑलरेडी ही एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर क्या होंगे, अटैच होंगे, ठीक है। तो ये जो आपको देखने को मिल रही है ये सब के सब क्या है, एंटीबॉडी पी ट्वेंटी फोर है, ए बी वन है, जो कि ऑलरेडी अटैच्ड है। जैसे ही अपन पेशेंट को सैंपल को इसके अंदर क्या करेंगे, ऐड करेंगे वेल के अंदर, तो ऐड करने पर ये जो एंटीजन था पी ट्वेंटी फोर ये जाकर के क्या हो जाएगा, यहाँ पर अटैच हो जाएगा। तो ये ग्रीन कलर में जो आपको देखने को मिल रहा है ये सब के सब क्या है भाई, यहाँ पर एंटीजन पी ट्वेंटी फोर है, ठीक है। ये ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, एंटीबॉडी टू जो है उसका एडिशन करेंगे, और एंटीबॉडी टू के साथ साथ में एंजाइम और सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स होगा वो भी होगा। तो ये भी हम जब सैंपल में सेकंड स्टेप में इसमें ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद कुछ इस तरह का हमें क्या देखने को मिलेगा, बॉन्ड देखने को मिलेगा। ये जो आपको देखने को मिल रही है यहाँ पर स्ट्रक्चर, वो क्या है भाई, यहाँ पर ए बी वन जो कि ऑलरेडी अटैच थी। ये जो ग्रीन कलर में आपको देखने को मिल रहा है ये क्या है भाई, यहाँ पर हमारे पास में एंटीजन पी ट्वेंटी फोर, और ये जो आपको यहाँ पर ब्लैक कलर में देखने को मिल रहा है ये एक्चुअल में क्या है, एंटीबॉडी टू। तो ये एक तरह से क्या बन गया, सैंडविच बन गया। इसलिए इस मेथड को क्या बोलते हैं, SANDWICH ELISA. और यहाँ पर कलर आएगा, और कलर आने का मतलब है कि टेस्ट कैसा हो गया भाई, पॉजिटिव हो गया। ओके, तो ये था किसके बारे में, ELISA के बारे में। नेक्स्ट अब अपन यहाँ पर बात करने वाले हैं कि जो ELISA है इसके क्या-क्या यूजेज हैं, जो ELISA टेस्ट होता है इसका यूज़ कहाँ कहाँ पर होगा। तो सिंपली हमने बोला है यहाँ पे इसके प्रिंसिपल में जो ELISA है इसका यूज होता है in the detection of antigen and antibodies. Antigen और एंटीबॉडी होंगे जो डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के, ठीक है, उनको यहाँ पर क्या कर सकते हैं भाई, हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं, लाइक हम लोग एच आई वी एंटीबॉडीज़ हैं उसको सीरम में डिटेक्ट कर सकते हैं। सेकेंड है जो माइकोबैक्टीरियल एंटीबॉडीज़ होंगी ट्यूबरक्लोसिस के अंदर, उनको क्या कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं। थर्ड, रोटा वायरस जो है उसको फीकल मैटर जो है, जो फीसेज हैं उनके अंदर डिटेक्ट करना। नेक्स्ट है हमारे पास में जो हेपेटाइटिस बी के जो मार्कर्स हैं उनको सीरम के अंदर क्या करना, डिटेक्ट करना। और जो हमारे पास में ई कोलाई जो है हमारे पास में बैक्टीरिया, उसके जो एंटीरोटॉक्सिन है उनको फीसेज में क्या करना, डिटेक्ट करना। तो ये सभी के सभी जो है वो क्या है भाई, यहाँ पर यूजेज हैं किसके, ELISA के। Okay, thank you.